Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे लक्षणों को शेयर कर रही हूँ जो अगर गर्भवती महिला में नज़र आते हैं तो इससे 99 परसेंट तक ये अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। pregnancy के दौरान महिलाओं में बहुत सारे ऐसे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, बहुत सारे बदलाव नज़र आते हैं, जिसको देखकर ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि उनके गर्भ में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। तो चलिए वो कौन कौन से सिम्टम्स हैं जान लेते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो जैसे ही कोई महिला pregnancy कंसीव करती है तो सबसे पहला बदलाव उनके चेहरे पर नजर आता है, यानी कि चेहरा अगर मुरझाया हुआ सा नजर आने लग जाता है, चेहरा डल पड़ जाता है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल हो जाते हैं, चेहरे पर कील मुहासे नजर आने लग जाते हैं, तो इसका ये मतलब निकाला जाता है कि गर्भवती महिला के गर्भ में एक बेटा पल रहा है। वहीं pregnancy के शुरुआत से ही महिला के ब्रेस्ट में भी काफ़ी सारे चेंजेस नज़र आते हैं, यानी कि राइट वाला ब्रेस्ट अगर लेफ्ट वाले के मुकाबले में बड़ा नजर आता है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। वहीं अगर महिला के निप्पल का जो कलर है बहुत ज़्यादा डार्क पड़ जाता है, साथ ही उसके आसपास उनको दाने उभरे हुए नजर आते हैं, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि pregnancy के दौरान अगर महिला के पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन हो जाते हैं, साथ ही पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या हो रही है, झंझनाहट होती है, ऐंठन होती है, नसें चढ़ जाती हैं पैरों की, तो ऐसे में भी माना जाता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वहीं pregnancy के दौरान महिला के जो जांघ हैं उनको बहुत ज़्यादा भारी लगते हैं, बहुत ज़्यादा भारीपन महसूस होता है उनके जांघों में, तो ये गर्भ में लड़का होने के ही सिम्टम माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान सातवें आठवें महीने में भी महिला का पेट बहुत कम नज़र आता है, यानी कि महिला का पेट बहुत छोटा है, तो ये गर्भ में लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। वहीं अगर पूरे pregnancy में महिला के दिल की धड़कन सामान्य रहती है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही संकेत माने जाते हैं। नेक्स्ट है कि अगर pregnancy के दौरान महिला का जो पेट है लंबा है, अंडाकार शेप में है, नीचे की तरफ झुका हुआ है, साथ ही महिला को पेट के निचले हिस्से में सा, सारा भार महसूस होता है, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। साथ ही अगर महिला को बच्चे की जो हलचल है वो पेट के निचले हिस्से में महसूस होती है तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही लक्षण माने जाते हैं। महिला ने अगर baby boy कंसीव किया होता है तो उनके बॉडी पर अनचाहे बालों में बहुत ज़्यादा वृद्धि होने लग जाते हैं। अगर उनके पूरे बॉडी पर अनचाहे बालों में वृद्धि हो रही है तो ये गर्भ में लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं। साथ ही अगर महिला के बाल बहुत ज़्यादा घने हो गए हैं, बहुत ज़्यादा शाइनी हो गए हैं, पहले के मुकाबले घने हो गए हैं, तो ये गर्भ में लड़का होने के ही लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर pregnancy के दौरान महिला के जो नाखून हैं पीले पड़ गए हैं, टूटते बहुत ज़्यादा हैं, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही लक्षण माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये सारे symptoms अगर महिला में नज़र आते हैं तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि उनके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। वीडियो बनाने का उद्देश्य लड़का लड़की में भेदभाव करना नहीं है, बस आपके मन की उत्सुकता को थोड़ा कम करना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।